सो गाइस, अगर आप लोग रियलमी के डिवाइस यूज़ कर रहे हैं और अगर आप लोगों को भी कुछ इस टाइप का एरर देखने को मिलता है फिंगरप्रिंट लॉक में, जिसमें लिखा रहता है फिंगरप्रिंट सेंसर इजेंट रिस्पॉन्डिंग, तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। तो जब भी आप लोगों को इस टाइप की प्रॉब्लम आती है, इस टाइप का एरर आता है, सिंपल आप लोग अपने फ़ोन को एक बार स्विच ऑफ करें, फिर स्विच ऑन करिएगा, मतलब रिस्टार्ट करिएगा, डेफिनेटली आप लोगों की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। अगर यह तरीके से आप लोगों की प्रॉब्लम फिक्स नहीं होती तो सिंपल आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करेंगे, देन आप लोगों को क्लिक करना होगा सिस्टम सेटिंग्स पे। सिस्टम सेटिंग्स शो ना करे तो आप लोगों को एडिशनल सेटिंग्स मिलेगा, उस पर क्लिक करना होगा। देन बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करें और यहाँ पे आप लोग को ऑप्शन मिलेगा रीसेट फ़ोन, इस पर क्लिक करें। सेकेंड ऑप्शन मिलेगा रीसेट ऑल सेटिंग्स का, तो सिंपल आप लोग अपने फ़ोन की जो ऑल सेटिंग्स होती है उसे रीसेट कर दीजिए, जिसमें कोई भी गलत एक्टिविटी हुई होगी तो सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। देन आप लोगों की फिंगरप्रिंट की प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगी। इसमें आप लोगों का कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आप लोगों को निश्चिंत रहना है। तो यह सॉल्यूशन को यूज़ करिएगा, हंड्रेड परसेंट आप लोगों की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.